राइफ के पंदरा दिन दो profit able trader बनाना मेरा मात्या maximum loss 100 रुपिस का था पर रॉट और यहां पे जो हमने profit capture किया लुट का profit इस ट्रेड में था आपसे एक और नही वीडियो में आप सब का सुखता है पिछला पूरा वी कितना वॉड़ेटर था फिर भी हम consistently पूरा वी green close करने म में सक्सेस्फूल है मंडे से लेके अपनी पुजीशन मैंनेज करते करते गरीन क्लोजिंग की है हर दिन सेवंटी परसंट प्रस की एक्यूरेसी मैक्सिमम देस पे 90 एक दिन पर 65-70 परसंट की एक्यूरेसी थी शायद वेनस दे वाले दिन या ऐसा एक दिन बीच में था जहां हम क्या चाहते हैं आज एक सेटब करूंगा कर दूसरे सेटब करूंगा पर सो तीसे सेटब करूंगा और सर डेजी हर सेटब में रौस्ट खाऊंगा यह हम लोगों की फिलोसफी है और ऐसे करते हम एक दिन मार्केट इस चोड़ जाते है वह चोड़ने का रिजन क्या होता ह हमारी capital खतम हो जाती है, तो देखो, ये सब के साथ होता है, आपके साथ अनुखा नहीं है, मेरे साथ भी हुआ होगा, किसी और के साथ भी हुआ होगा, सब के साथ होता है ये चीज, बट आपको क्या करना है, आपको सर एक setup पकरना है, दो setup पकरना है, तीन setup पकरना है, और उन 30 setup, maybe 10, 15 setup, maybe today setup, very big setup price action based setup, अच्छे से समझो, यह setup भी बहुत बढ़ी है वैसा मना के देता है, accuracy बहुत बढ़ी है इस setup की, but हम लोग क्या करते हैं, हमारी सबसे पहली गर्ती है, मैं setup की उपर आने वालो हो, direct setup की उपर आने वालो हो, हमारी गर्ती किया होती है, market ऐसे नीचे आती होती है, करका दिन अगर आपने देखा होगा, करका दिन अगर आपने देखा होगा, तो लोग कहां पर फसे, लोग कहां पर trap हुए, sir, market lower highs, lower lows बना बना के नीचे आ रही थी, इस point पर market ने एक green candle क्या बना दी, सब बाइं की तरफ आ रहे हैं, यह गलत था ना, sir, यह गलत था, यही तो चीज हमें नहीं करनी, अगर मैं सुबा से कहां कि मैं selling side पर interested हूँ, scalp किया है, सुबा से यहां पर बस क्या किया है, sell at high, जब-जब highs बने कर पूरा दिन यही किया, high पर sell किया है, और उनी highs पर sell किया है, पूरा दिन सिर यह कर कर के पैसा बनाया, और बार-बार एक ही बात कहता था, मैं यहां पर buying नहीं करूँगा, market यहां तक पहुन की, तो भी buying नहीं की, क्यों नहीं की, क्योंकि sir, अपना setup है यह से, जब तक अपना setup नहीं बनेगा, तब तक हम कुछ तरहेंगे ही नहीं, अब देखो भाई, मैंने अपने सभी setups, सभी setups जिन पर मैं trade करता हूँ, 9.30, ठीक है, then हमारा 10.15, then 1.30, एक 3.00 p.m. setup की video याईगी है, वो भी मैं जल्दी जाओंगा, एक 12.00 p.m. का setup है, उसकी video याईगी, वो भी मैं जल्दी जाओंगा, उसके जावासर मैं अपनी सभी setups की videos डा चुका हूँ बट अब issue पता क्या है, हमारे भाई भागते हैं उन लोगों के पीछे जो उने कहते हैं कि हम 99% की accuracy देगे, और साथ में वो लोग वीडियो में ये भी कहते हैं कि अगर आपने stop loss नहीं लगाया हम डड़ा मारेंगे, वो भाई साब अगर आपकी setup की accuracy 99% है फिर तो मैं भी stop loss जैसा कुछ भी exist नहीं करता, मैं बार बार बता रहा हूं मुझे बहुत से भाईयों के टेल्ग्राम पर भी message आ रहा है, उस बंदे ने ये वीडियो बना दी, उस बंदे ने दिखा दिया कि मेरी 100% accuracy है मेरी setup की, उस बंदे ने दिखा दिया मेरी 99% accuracy है, आप भाईयों को मैं एक ही बात आना चाहता हूं, आप मुझे एक ऐसा setup बताओ, जिसकी 100% accuracy है, मैं उस setup में अपना सब कुछ बेच बूच के 5 क्रोड़े पर डाल दूंगा सर, और अग्या दिन मुझे उस setup में से, obviously अगर आप भाई कहते है 80% की return मिलती है, 100% accuracy है तो अग्या दिन वो 8 क्रोड़ बन जाएगा, उसके अग्या दिन सर, वो 14 क्रोड़ बन जाएगा, मैं यही करूंगा, मुझे और कुछ करने की नीडी नहीं है, तो sir कोई ऐसा setup नहीं होता जो आपको 99% accuracy दे, इन चीज़ों के पीछे मत भागो, yes हम अपने trading star को change करके यह accuracy अचीव कर सकते हैं, 99 नी almost 90% और हम कर भी रहे हैं, अगर आप मेरा पिछले 8 दिन से continuous report card देखा है हो, जो हम share करते हैं, तो हम 90% की accuracy almost daily achieve करे हैं, बहुत ही volatile वाले दिन में भी हमारी accuracy 70% थी, हमारी trade accuracy जिस दिन market बहुत volatile थी, उस दिन भी 70% थी, ठीक है, तो अगर देखो आप यह चीज़ सीखना चाहता हो, कि कैसे मैं अपने साई setups को combine करके, कैसे मैं अपने साई setups को combine करके trade करता हूं, तो उसके लिए यह हमारा course है, link description में है, 4999 का course है sir, early 40 and rollments के पर नहीं हट वाया, आप इसको aware करो, अगर आप stock market में अपनी जर्नी को change करना चाहते हो, अगर आप losses करे हो, आप profitable नहीं बन पा रहे, तो sir आप change करो, बहुत से भाईोंने, जो हमने free course channel पर डाला हो ना, वहीं से देखके profitable होगे, बहुत से भाई, उसी course के साथ, बहुत से लोग profitable बनगे, तो आप सोचो, अगर free में ऐसा content हमने deliver किया, जिसने trader भाई लोगों की, trader भेहनों की, जिंदगी change कर दिया, तो paid में क्या धमाका होगा, ये आपका life changing course होगा, और मैं आपको दुबारा सर बता रहा हूँ, 2999 आपका एक दिन का stop loss है, अगर आप derivative market में trade करते ह आपका एक single day का stop loss है ये, तो वो stop loss जेने से अच्छा इसको invest करो, ये course में सीखो, कैसे मैं 3-4 setups को combine करके trade करता हूँ, कैसे आपने उन setups को combine करना है, और मैं यहाँ पर देखो, मैं भी यहाँ पर 90% की accuracy लिख रहा था, वो लोग तो live trading नहीं करके दिखाते हैं, हम तो live trading करके, इपोर्कार्ड शेर करके, ये accuracy अचीव कर रहे हैं, इपोर्कार्ड live trading कर शेर करता हूँ, live trading बैठके करता हूँ, उनको जूट तो वहाँ पर हो ही निसकता, हम तो उसमें ये 90% की accuracy अचीव करके लिखा रहे हैं, तो भी यहाँ पर मैंने 75% लिखा से, क्योंकि मैं बैकाना आपको चाहता है, मैं सिर्फ आपको यहाँ पर अपने setup सिखा के, और कैसे मैं उन 3 setups को combine करके, डेजी, ट्राइ करते हैं, हम 90% तक accuracy लेने की, बट बहुत वालेटा है दे में, पिछले पूरे week में traders को fry किया गया है, option buyers को fry किया गया, बट जिन भाईयों और जिन बहनों ने यही बात माननी होगी, करके दिन एक ही बात क्या आया था, दस बजे की बात, मैं आज PE में interested हूँ, यहाँ पर एक green candle बनती ही, सब CE में कहते हैं, सर, CE दे दे, CE दे, नहीं देना, नहीं देना, और यहाँ पर मैं exact this point पर short करने के लिए यहाड़ी था, exact this point पर दुबारा short करन हम आते हैं अपने setup पर जिसका नाम है 2RT setup, 2RT क्यों? 2 times trade करेंगे हम इसको दिन में, total एक दिन में दो बार से ज्यादा trading करेंगे और इसका नाम है universal trading setup, मतलब दो बार reversals को दिन में trade करना, अब वो कैसे trade करना है मेरा points अब दो sir, देखो, हम लोग क्या करते हैं, हम लोग क्य मैं भी शुरू में करता था, जब तक समाझ नहीं थी market की pay rejection पड़ते नहीं थे, कुछ नहीं करते थे, तब तक हम क्या करते थे, market गिरती थी, एक green candle बनती थी, buy कर लेते थे, अगर ही candle इतनी बड़ी red बन जाती थी, हमारा stop loss भी चला जाता था, हम exit भी हो जाते थे और हमार हमें चाहिए W, हमें चाहिए DAO, हमें चाहिए fake out, तीनों में से कुछ pattern मिलेगा, तब ही मैं भी वर्सल का trade करूँगा, नहीं तो नहीं करूँगा, condition number one, condition number two, जिस point से भी वर्सल हो रहा है, यहां तो वो हो previous day low, मतलब अगर हम एक C side के भी वर्सल देख रहे हैं, कि मैं C side यहां वो कोई MMZ zone हो, MMZ zone जिनको नहीं पता वीडियो देख रहे हैं, भाई माई, MMZ zone बहुत बढ़िया setup है, worth at least 20-30,000 का setup है, जिसकी वीडियो मैंने फ्री में दाजी हुई है, और यहां तीसरी चीज कोई round level हो, rules दुबारा बता रहा हूँ आपको, इन तीनों में से एक ब universal plan करना है, यहां तो W मिले, यहां DAO मिले, DAO क्या होता है, DAO होता है, 2nd wave, 1st wave से, यह 4 को waves treat करो, 3, 4, 2nd wave, 1st wave से 50% नीचे हो, 3rd wave, 2nd wave से 50% कमो, और फिर यहां पे neckline break हो, aggressive entry, moderate entry, safe entry, तीनों तरहां की entry संड़े वाजे सेशन में भी बतायी थी, सब कुछ बताया था, यहां पर देखो, W, पहला बात, DAO, दूसरी बात, तीसरी पॉइंट, फेक आउट, यह 3 में से एक pattern होना चाहिए, reversal trade की बात आपको बता रहा हो, reversal trade आपने कैसे plan करना है, rule number 2, सर जिस पॉइंट से market reverse करे, या तो वो previous day low या previous day high हो, या वो कोई MMZ zone हो, या सर वो वहां पे कोई trend line आ रही हो, ठीक है, और number 4, सर यहां वहां पे कोई important round level हो, जैसे bank nifty 45,000, 46,000, important round levels होते हैं, यहां पे call writing अच्छी खासी होई होती है, तो यह important round levels होते हैं, तब रिवर सर प्लाइन करना है, second, rule number, इसमें एक point और आता है, Fib level point five, मतलब Fibonacci retracement का point five, वो suppose यहां पे market downtrend में था, इसकी हम Fibonacci बनाते हैं, तो हमारे पास यहां कहीं पे 50% आएगी, आपको Fibonacci tools लगा के लिखा रहता हूं, यहां कहीं पे Fibonacci आएगी, और कर हमने इस pattern के साथ trade भी किया, करकर अगर आप दिन देखो, कि हमने इस pattern के साथ trade भी किया, Fibonacci पे M बना, हमने इसके साथ trade किया, condition sir क्या होती है, अगर यह आप W, DAO और यह fake out देखे हो, यह support पे बनने चाहिए, और अगर आप resistance के लिए देखे हो, तो अगर यह होगे support के, अगर आप resistance के लिए देखे हो, तो यहां पे बनना चाहिए M, fake out, यह DAO, तीनों मैंसे कुछ बनना चाहिए, add resistance, add support, rules note करो, rule number one, W, DAO, यह अगर कोई ultra pattern बन जाता है, suppose मैं support की बात करूँ, suppose मेरी support पे, यहां पे मेरे पास एक support थी, और suppose मेरी इस support पे M बन जाता है, M, तो मैं इस M को trade करूँगा, कभी भी नहीं करूँगा, कांटा, कांटा, बात मान के चलना, trading journey change हो जाएगी, मेरी होई या आपकी भी होई, मैं आपको reversal पकड़ने का तरीका बता रहा हूँ, यह तरीका बताने के लिए भाई, बहुत बहुत पैसे लेते हैं, लोग, मैं आ कैसी कई setups की videos कई कुछ रेकिया आता जाता हूँ, और अब तो अपना paid cost भी आ गया, जो बहुत nominal cost में आप लोगों के लिए रखा है, वीडियो में पहले आपको उसके बार पता है, ठीक है, दो rules आपके पार समझ आगी, अब तीसरी point आता है, इसको trade कैसे करने, करके दिन प तो आपके सामने है, अब मैं आपको दिखाने बाला था हमने, करके दिन पर हमने कैसे trade कैंब क्या set-up था मेरा, जिसके साथ करके दें पर trade किया, तो करके दिन पर आपको पता है अपने पास कुछ levels होते हैं, जो अब मैं अगर देखने जाओं तो उमें पस मेंमे जो आपके trading में time नहीं निकाल पाते है live trading को time नहीं दे पाते हूं उनके लिए बताने वारो यहां पर हमाये पास एक level था ठीक है और यहां पर हमाये पास इस downtrend का 50% था इस down trend 50% यहांपे में मैं पस मांग ठा 50% इसका मैं यहां पर माग तर्जेता हूं इस trend line के पास जब जब market गई हमने short किया हमने short किया पैसा बनाया पूरा दिन यही किया कर पूरा दिन बार-बार किया यह जब जब इस trend line के पास-पास market जाती है यह मतलब हर high पे market को sell किया हर lower high पे market को sell किया ऐसे ही करके दिन में 8-9 trades किये थे ऐसे ही और यहां पे जब market आती ह है support पर तो यहां पर मेरे पास दो चीजें मनती है मेरे पास यह 50% का zone है और मैं trend reversal तब तक इसको trend reversal को कैसे trade करना आपको मैंने बताया है कि हमें यहां पर W चाहिए हमें M चाहिए हमें कुछ भी चाहिए हमें यहां पर उन में से एक pattern बनता हुआ दिखता है उन में से एक pattern बनता हुआ दिखता है मुझे यहां पर डाउ बनता हुआ दिखता है मेरी aggressive entry safe entry सब कहां पर होगी इस candle में aggressive players enter होंगे अगर आपको नहीं समझेगे अग्रेसिव सेफ क्या है हूं तो संडे वाली class लगा लो सर फ्री सेशन है इस पर पड़ा बेसिकली दुबारा बता भी देता हूं वो class क्या लगाओगे simple बिखता हूं aggressive क्या होता है जो इस candle में enter होता है safe क्या होता है moderate player क्या होता है जो इस running candle में एंटर होता है safe player क्या होता है जो यहां पे इस वारी green candle में enter होगा safe यह क्या है sir अपको टिनों में से एक चीज़ चूज uiteर ANY है यह आपको aggressive player बनना है यह safe player बनना है यह running candle प्लेइ एक दिन aggressive एक दिन safe एक दिन running candle तो यहाँ पर हमें यह pattern बनता हुआ दिखता है मैं यहाँ पर suppose scalp करता हूँ यह position मैंने नहीं बनाई थी क्योंकि sir कर मैं सिर्फ P side की trades दे जा था यह वाली position मैंने calculate पर नहीं बनाई थी but यहाँ पर in case मैं scalp करता हूँ तो मेरा target इसके बाद तक का नहीं होना चाहिए और अगर मैं यहाँ पर safe entry करता हूँ मैं यहाँ पर इसकी scalp तो करता नहीं क्योंकि sir मैं P side की trades देने में ही interested था मैं यहाँ पर safe entry करता इस point पर मैं यहाँ पर entry करता तो मुझे मेरा risk to reward अच्छा नहीं मिल रहा था तो यह C side का trade मैंने नहीं जयादा देखो कहीं चीज़ें होती हैं जिसको combine करके हम 90% की accuracy जेकर आ सकते हैं ना तो कोई indicator आपको 90% की accuracy दे सकता है ना akira price action आपको 90% की accuracy दे सकता है यह आपको 90% accuracy जाने के multiple setups को combine करके multiple confirmations चे साथ psychology बना के trade करना है तब आप 90-95% accurate trades जेपा होगे नहीं तो कोई आपको setup कोई घुटी आपको मैं पिला दूँ कोई आपको घोल के चीज़ बता दूँ आप कभी सर नहीं जेपा होगे ठीक है तो यहाँ पे देखो इस point पे मैंने safe trade करना था aggressive इस लिए नहीं करना था क्योंकि अपना यहाँ पे CE side का बिल्कुल मन नहीं था किसी भी point पे market ऐसे fake out देके वापिस आ सकती थी करके दिन पे आई भी है करके दिन पे यह trend line थोड़ी सी पहले tight थी market आई भी है तो मुझे यहाँ पे क्या चाहिए था मुझे यहाँ पे sir जब यह बना suppose जब यह बना तो जो blindly इसको follow करते अगर आप इसको blindly suppose follow करते तो आप यहाँ पे क्या करते आप यहाँ पे इस W के इस DAO के साथ एक trade में enter होते और यहाँ तक का अपना target रखते है 50% तक का अब sir मेरे इस FIB पे मुझे M मिल रहा है अगर आपको FIB नहीं पता FIB क्या होता है sir FIB के कुछ points होते है Fibonacci retracement tool होता है उन points से यह retracement होती trend की जैसे एक downtrend में है market तो 50% price correct होने के बाद वो नीचे जाती है market में 2-3 की correction होती है time wise और price wise time wise direction होती है जब flag and pulse बनते है market में ऐसे यह ऐसे यह क्या होता है कि market एक बड़े move के बाद rest करता है जैसे गाड़ी गरम हो जाती है तो गाड़ी थोड़ा सा rest करती है न फिर चलती है ऐसे ही होता है और price wise direction की होती suppose market ने एक जर्दी जर्दी down move दे दिया तो market अपनी price को correct करने के लिए 50% तक 61.8% तक यहां कहीं पर जाती है और उसके बाद दुबारा trend फॉलो करती है उसके बाद दुबारा trend फॉलो करती है मैंने सर्दी यहां पर मेरी सभी conditions फॉलो ही यहां पर मुझे M दिखा मेरा 50% का zone था 61.8% का zone था यहां से market retrace हो सकती थी अगर यहां पर W बनता मैं trade लेता बिल्कुल भी ना लेता मुझे रूल किया है अगर कोई resistance है मुझे वहां पर M चाहिए कोई support है वहां पर W चाहिए यहां पर थी resistance तो यहां पर सर्दी मुझे M मिला इस M के साथ हम इधर ही aggressive enter होगे aggressively इधर ही enter होगे और फिर से हमने सर अपने setup में यहां पर points aggressively आप जाके देखो राई में 100 points capture किये हमने 2 बज़े से लेके 3 बज़े से पहले पहले क्योंकि हम सारी positions 255 से पहले अपनी square off कर देते हैं तो 2 बज़े से लेके 3 बज़े के पहले पहले तक यहां पर trade लेने का फंडा क्या था एक candle बनी exit होगे फिर यहां पर candle बनी फिर enter होगे फिर exit फिर यहां पर pullback के साथ candle बनी enter exit तो इस momentum को 3 trades में divide किया सिर्फ दो रूपरे के stop loss के साथ stop loss यह दो रूपरे का था option premium की बात करें spot chart की नहीं देखो मैं हमेशा वो चीज बोलता हूँ 2 points बोदू spot chart पर बोदू कोई फैदा नहीं है जो चीज हमारे jam में आनी जो पैसा हमारे jam में आना हमने उस terms में बात करनी चाहिए उस terms में 2 points का stop loss था मतलब maximum loss 100 रूपिस का था per lot और यहां पर जो हमने profit capture किया ना वो 100 इंटू 10 1,000 रूपिस पर lot का profit इस trade में था इन न गो इन गो 1 इस टू 10 तक यह trade गया 2 points के stop loss के साथ 10 points तक गया method यही है अगर आप वो rules को follow करोगे तब ही आप reversals को trade कर पाओगे नहीं तो reversals trade करने के बीचे कोई logic नहीं है yes मैं 110% agree करता हूँ कि अगर आप इस point पे भी aggressively enter होते तो आपको यहां पर 65 points मिलते हैं मतलब आपके option chart पे आपको 30 points मिलते हैं बट sir क्योंकि market इतना bearish था यहां पर 65 points चले गए यहां पर 65 points चले गए मेरे भाईयों ने जो सी वाली trade में जिन्होंने मेरी बात ना मान के इस point पे कोई trade सी का बनाया था वो बाद में रोए कि एक तो हमारा trade यहां पर उल्टा चला गया जब यह यहां पर red candle आई ना तो मुझे message आने शुरू होगे chat में सार सी होल्ड है मैंने का हमने तो सी कहा ही नहीं इस point पे ही मारी conviction थी कि हम सी में नहीं जाएंगे इतने downtrend में market है फेल्डे का दिन है सी में जाना तो बहुत बड़ी वेवकूफी है तो यहां पे against the rule W को नहीं trade किया यह एक rule नहीं था यह एक psychology थी यहां पे form हो रहा था बट एक psychology थी points इसने यहां पे जूर दिये option move नहीं किये यहां पे option hardly 10 points मूव किये मेरा stop loss ज़्यादा था हम करते हैं 2, 3, 4, 5 points के stop loss के साथ का मतलब maximum per lot 250 रुपिस का रिस्ट 250 रुपिस से उपर के रिस्ट में जाते ही नहीं अब कोई beginner है जिसको डर रखता है माकिप में सर्ट 250 तो वो भी निकाल सकता है 250 के रिस्ट के साथ अपने पास ऐसे ऐसे भर लोग है जो daily 25-25 रुपिया बना रहे हैं एक एक lot में 5-5 जार रुपिया बना रहे हैं राईब में आओ पता चल जाएगा बस psychology समझनी है कैसे trade करना है M बनता है यहाँ पर इस M के साथ downward trade बन जाता है यहाँ पर हमारे पास resistance थी अगर यहाँ पर W बनता suppose यहाँ पर W बनता मैं इसको तभी trade करता बिल्कुल भी न trade करता क्योंकि यह मेरी support थोड़ी थी यह मेरी resistance थी फिब से market resistance रेती है support नहीं रेती हाँ अगर uptrend में ओ market तो फिब से support रेगी अगर downtrend में यह फिब से resistance रेगी अगर आपको यह चीज़े नहीं समझाती तो sir आप अभी trading करने के बिल्कुल काबल नहीं और दो indicator लगा के कोई भी trading नहीं कर सकता फिर आप हमारे course में आओ आप course join करो और ऐसे और बढ़िया setups चाते हो तो वीडियो के नीचे comment करो मैं आपसे एक-एक करके सब ही अपने setups जिन पर trade करता हूँ वो आपको सारे setups दे दूँगा confirmation साही दे दूँगा आठ में से अभी से अफ एक confirmation share share किया है साथ और पढ़िया है वो confirmation पर video चाहिए नीचे confirmation comment कर दो इस पर live trading देखना चाहते हो तो हम live अलरी करते हैं फेवर live comment कर दो video share कर दो like कर दो चैनल को subscribe ने किया भाई subscribe कर दो इतना valuable content मुझे बता मेरे content की क्या value है मैं किस full heart के साथ content बनाता हूं पूरा time आप भाईयों के साथ बैठता हूं और in case आपको अभी market की basic समझ नहीं फिर सर आप course में आजो आपको pro बना के बाहर निकालेंगे एक pro trader वहाँ से बना के बाहर निकालेंगे और video को reach दे दो जो video ने मारा channel slow किया था जिस video का भाईयों को इंतजार था कि वो चैनल पर दुबारा आजाए वो भी आज जुखी है second part चाते हो उस video पर जाके part 2 comment कर दो यह इस video पर part 2 comment कर दो उस ता part 2 आजाएगा बन मुझे 200 comments चाहिए उसके part 2 के लिए मुझे 200 comments चाहिए कि इतना बड़ा रिस दुबारा रूँगा तो अगर आपके 200 comments नहीं आते हैं मैं वो रिस कभी ने रूँगा दुबारा क्यूंकि fake strike phase से आएगी जिसने part 1 पर fake strike मारी वो part 2 पर भी fake strike मारे गया तो कोई फैदा नहीं होगा ठीक है तो अगर आप चाहते हो मैं ये रिस करूं तो मुझे आपकी तरफ से 200 comments चाहिए क्योंकि sir legally बहुत effort लगा मुझे उस video को reinstate कराने में बहुत formalities करने पड़ी है उस video को reinstate कराने में मुझे पता है पिछले 12-14 दिनों में मुझे क्या-क्या करना पड़ा आप लोगों के लिए वो video reinstate कराने में वो video नहीं देखिया आपको नहीं पता था reinstate होगी जाते देखे हो चैनल पर दुबारा आ चुकी हुई है reinstate video और अगर आपको मेरी जाए मेरी ट्रेडिंग जर्नी मेरे ट्रेडिंग स्टार के साथ ट्रेड करना है जैसे मैं ट्रेड करता हूँ सब कुछ सीखना है 15 दिनों में अपनी जाइफ के 15 दिन निकादो और अपनी जाइफ का आप 3,000 मांग रहे हैं सर वो वेबसाइट ये maintenance ये recordings इन सब की कॉस्ट है कोई वहाँ पर हम प्रॉफिटेबल नहीं हो जाएंगे बहुत जादा वो इनकी जो operational कॉस्ट है उनमें जा रहे हैं वैसे तो आप राइफ के 15 दिन दो profitable ट्रेडर बनाना मेगा प्रॉफिस है अप से मैं आपको profitable ट्रेडर बनाँगा आपने मुझे अपने 15 दिन देने profitडर आपको मिलते हैं सर नेक्स्ट वीडियो में थेंक्यू वेरी मुच अच्छी जगी वीडियो लाइक कर दो कमेंट कर दो शेयर कर दो बाई टेटिया सेटप में कोई डाउट है नीचे पूछो आपको रिप्लाई आदेगा बाई अवरीवन